हेलो दोस्तों, अर्ली फाइनेंशियल AZadi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस आते रहते हैं, यूट्यूब में कमेंट्स आते रहते हैं कि कुछ ऐसे जो बिजनेस है उस पर डिस्कशन कीजिए जो कि private sector में हो और बहुत ही अच्छा dividend डिक्लेयर करती हो। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ऐसी एक प्राइवेट कंपनी, आईटी सेक्टर की कंपनी है Oracle Financial, और उनके जो शेयर है, उनका जो results है वो आने वाले हैं। कंपनी dividend भी डिक्लेयर करने वाली है, तो फंडामेंटल्स, बिजनेस सब कुछ हम बात करने वाले हैं आज के वीडियो में। तो देखिए, सबसे पहले 26 अप्रैल आप नोट करके रखिए, बुधवार का दिन है जब Oracle Financial की तरफ से dividend आ रहा है। इनफैक्ट साल में सिर्फ एक बार ही dividend आता है, तो इसीलिए 26 अप्रैल की जो तारीख है और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो dividend जब आ रहा है तो मैंने पिछले कुछ साल की जो dividend की जो एनालिसिस है वो भी मैंने की हुई है। अब देखिए, जब मैं Oracle की बात कर रहा हूं इस मोमेंट में, जब ये मैं इन जो वीडियो में बना रहा हूं, तो शेयर प्राइस अगर आप देखेंगे ये कुछ 3287 के आसपास है। अब कैसा उनका dividend का पिछला पास्ट का जो डेटा रहा है, जैसे पिछला फाइनेंशियल ईयर एक बार, जैसे मैंने डिस्कस किया, एक बार dividend आया था 190 रुपीस का, तो dividend यील्ड अभी के जो प्राइस है उसके साथ साथ हम कंपेयर कर लेते हैं तो ये कितना हो रहा है, लगभग 5.8% की dividend यील्ड हो रही है, जो कि अच्छी dividend यील्ड कही जाएगी। ठीक है, फिर 2021 में आप देखेंगे तब 200 रुपए का उन्होंने dividend डिक्लेयर किया होता, तो उसके साथ अगर आप कंपेयर करते हैं अभी का शेयर प्राइस तो देखिए ये 6% के आसपास के dividend यील्ड है। बट अगेन देखिए, यहां पर मैं किसको कंपेयर कर रहा हूं dividend यील्ड के लिए, आज का जो शेयर प्राइस है। अब अलग-अलग इन्वेस्टर्स के अलग-अलग प्राइस हो सकते हैं। जब बिल्कुल बुल मार्केट थी तो मैंने इस जो Oracle का जो शेयर है 3800, 900, 4000 भी टच करता हुआ देखा है। और जब कोविड की जब गिरावट आई थी तो Oracle Financials को मैंने 2200, 100 को भी मैंने टच करते हुए देखा है। ठीक है, बट मैं आज का प्राइस यहां पर ले रहा हूं। ठीक है, अब ये डेटा हुआ तो इससे पता तो चल रहा है कि dividend यील्ड बहुत अच्छी आ रही है, लेकिन एक और चीज यहां पर है जो कि मुझे थोड़ा सा नेगेटिव कर रही है, वो क्या है कि 2020 भी dividend आया है, लेकिन आप देखेंगे 2019 में ऐसा कोई dividend नहीं आया हुआ है। इनफैक्ट मैंने यहाँ पर प्रोब भी किया, मैंने जो कंपनी की जो एनुअल रिपोर्ट है उसको भी मैंने एनालिसिस जब मैं कर रहा था ये videos बनाने से पहले, तो मैंने यहाँ पर जब तैयारी की तो मैंने यहाँ पर देखा कि कंपनी ने सिर्फ यही रीजन यहाँ पर बताया हुआ है कि जो कंपनी है अपना जो थोड़ा कैश जो है वो प्रिजर्व करना चाहती है, ताकि जो भी बिजनेस रिलेटेड जो भी हो सके फ्यूचर में कुछ अगर हो रहा है बिजनेस को लेकर तो वो कैश बस प्रिजर्व कर रही है, बस वही एक रीजन रहा था। तो इसीलिए हमको 2019 में कोई dividend देखने को नहीं मिला है। ठीक है, अब हम आगे की बात करते हैं dividend को तो हमने समझ लिया है। अब हम बात करते हैं शेयर प्राइस के बारे में। ठीक है, अब शेयर प्राइस में मैं जब इस जो Oracle का जब मैं एनालिसिस कर रहा हूं, Oracle Financials का, आप यहां पर 5 साल का डेटा देखेंगे तो 5 इयर्स रिटर्न आप देखेंगे नेगेटिव है। ये देखिए, ये 20 अप्रैल 2018।
में चार हज़ार तीन सौ छह रुपए के आसपास में शेयर प्राइस था। मैं यहाँ पर तीन साल का एनालिसिस नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि देखिए तीन साल पहले अप्रैल 2020 में तब कोविड आया हुआ था, ठीक है, लॉकडाउन आए हुए थे, पूरी दुनिया की मार्केट जो है बहुत ही नीचे थी, तो जितने भी स्टॉक प्राइस थे तब बाय डिफॉल्ट हम मान सकते हैं कि सबके सब गिरे हुए थे, तो ये भी गिरा ही हुआ था, ठीक है, क्योंकि वो एक एक्सेप्शनल सिचुएशन थी, ठीक है, वो नॉर्मल सिचुएशन नहीं थी। एक साल का भी मैं यहाँ डेटा लूँ तो एक साल पहले भी Oracle Financial 3565 के आसपास में यहाँ पर ट्रेड कर रहा था। तो आप देख सकते हैं कि जो रिटर्न जो इन्वेस्टर्स को है वो बहुत ही अच्छे नहीं मिले हैं, अगर आप पाँच साल की बात करें या एक साल की बात करें। यस, जो कोविड के बिल्कुल अगर गिरावट में अगर इन्वेस्टर कोई अगर किसी ने उस समय में यहाँ पर एंट्री ली होगी तो देखिए तो फिर तो शेयर प्राइस 2000, 2200, 300 भी गया हुआ है, तो उनको एक अच्छा एक्सपीरियंस मिला होगा, लेकिन वो एक बहुत ही ब्रीफ पीरियड था, ठीक है, क्योंकि बाद में मार्केट हमने देखा था जुलाई अगस्त से तो फिर मार्केट में एक अलग सा बुल रन भी शुरू हो गया था। शेयर प्राइस के डेटा को देखा, अब हम बिजनेस फंडामेंटल्स और फाइनेंशियल्स पर डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों आप हमारा अर्ली फाइनेंशियल AZadi का जो ऐप है उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दी हुई है, यहाँ पर मैं लाइव फ्री मास्टर क्लास लेता रहता हूं, साथ साथ लेटेस्ट मार्केट अपडेट्स और फ्री लर्निंग मटेरियल्स इन्वेस्टमेंट को लेकर मैं शेयर करता रहता हूं रेगुलर ऐप में। जो ऐप जिन्होंने डाउनलोड किया है उनको यह हमेशा ही रेगुलर मटेरियल्स मिलते रहते हैं, और साथ साथ यहां पर कोर्सेस भी है बहुत सारे जिनको आप अवेल कर सकते हैं हैवी डिस्काउंट में, और इनफैक्ट फ्यूचर में और भी नए नए जो कोर्सेस है वो भी आने वाले हैं। तो देखिए अब जब हम ओरेकल की बात कर रहे हैं तो हम अभी 2022-23 के बारे में सोचेंगे, क्योंकि अभी जो रिजल्ट आ रहा है अप्रैल 2023 में रिजल्ट आ रहा है वो पिछले पूरे फाइनेंशियल ईयर का रिजल्ट आ रहा है। तो देखिए यहाँ पर 9 महीनों का कैसा परफॉर्मेंस रहा है ओरेकल का वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, ओरेकल का जो लेटेस्ट जो फाइनेंशियल नंबर है वो आपके सामने मैं लेकर आया हूं। आप देख सकते हैं दिसंबर 31 2022 है, आपकी स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, और ये 9 महीनों का जो रिजल्ट है वो हम आपके सामने रखते हैं कि कैसा रिजल्ट आया है। तो देखिए अप्रैल से दिसंबर 2021 आप देखेंगे कंपनी की अगर कमाई या जो रेवेन्यू है फ्रॉम ऑपरेशंस ये है 2937 करोड़, मिलियन में डेटा है, करोड़ में मैं कन्वर्ट कर दे रहा हूं। और यहां पर 2009 महीनों में आप देखेंगे 3143 करोड़ हुआ है। तो थोड़ा सा यहां पर रेवेन्यू हमको बढ़ता हुआ नजर में आ रहा है। जब हम प्रॉफिट्स की जब हम बात कर रहे हैं, ये देखिए यहाँ पर अगर हम टोटल जो इनकम है उसकी अगर हम बात कर देते हैं, नेट प्रॉफिट की अगर हम बात कर लेते हैं तो नेट प्रॉफिट 1271 करोड़ यहाँ पर हुआ है। और यहाँ 9 महीनों का अगर आप देखेंगे अप्रैल से दिसंबर 2022 तो प्रॉफिट एक्चुअली में कम हुआ है 1229 करोड़ का। तो प्रॉफिट 9 महीनों में एक्चुअली में भले ही रेवेन्यू थोड़े बढ़े हैं लेकिन प्रॉफिट्स यहाँ पर जरूर कम हुए हैं। और देखिए इसका रीजन जो आईटी कंपनी है वो रहा ही है, खासकर 2022 में हमने वो चैलेंज देखे हैं जो मार्जिन से रिलेटेड, तो मार्जिन इनके जो एक्सपेंसेस हैं वो मेरा अंदाजा है वो जरूर बढ़े होंगे, खासकर जो एम्प्लॉय का जो एक्सपेंसेस है वो बढ़ा होगा। इनफैक्ट आप देख भी सकते हैं ये एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस जो है जो वन करोड़ था वो बढ़कर 1318 करोड़ हो गया है। तो इसी कारण से मार्जिन में इंपैक्ट हुआ है, प्रॉफिट गिरे हैं। बाकी के जो कुछ इंपॉर्टेंट जो फंडामेंटल्स हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, अगर हम एनालिसिस करते हैं किसी भी कंपनी की तो बेसिक हम जो नंबर्स देखेंगे, मार्केट कैप कंपनी का 28,399 करोड़ है, मतलब मिड कैप की कंपनी है। पी रेशियो 15.8 है। अब इसको मैं थोड़ी देर के बाद डिस्कस करता हूं, ठीक है। फिर आरओसी 36 जो कि बहुत ही मजबूत है, बहुत ही अच्छा कहा जाएगा। रिटर्न ऑन इक्विटी 27.1 बहुत ही अच्छा कहा जाएगा। Debt to equity almost debt free company, और इनफैक्ट ओरेकल एक एमएनसी है, ओरेकल यूएस में ऑलरेडी एक बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत रिस्पेक्टेड और उनका बहुत बड़ा बिजनेस है, ठीक है। तो वो यूएस की कंपनी है, भारत में अलग कंपनी है, ठीक है, उनकी सब्सिडरी आप मान सकते हो। तो डेट ऑलमोस्ट नहीं है, तो ये सब कुछ स्ट्रॉन्ग डेटा है। पी रेशियो भी आपको लगेगा 15 16 तो बहुत कम है। आप जो दूसरी जो आईटी कंपनियां अगर आप कंपेयर करते हैं, जैसे टाटा एलेक्सी देखिए महंगी है, 54 है, एलटीटीएस देखिए 32 है, एम्फासिस का चलिए उसके आसपास ही है 2021 है, परसिस्टेंट 37 है, पीबी फिनटेक तो चलिए अलग ही कंपनी हो गई, फिर कोफोर्ज देखिए 30 है। तो आप देख सकते हैं कि सस्ती है, लेकिन देखिए पिछले कुछ सालों में जैसे जब मैं भी इन्वेस्टिंग कर रहा हूं तो एक्सपीरियंस भी होते रहते हैं, और बहुत बार ये भी एक्सपीरियंस होता है कि किसी कंपनी को लो पीई मिला है। मैं अपने आप को भी बहुत क्वेश्चन करता हूं, लो पीई मिला है तो जरूर कोई कारण भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं कंपेयर करता हूँ, सिंपल अगर एक कंपेयर ही मैं यहाँ पर करता हूँ, जो दूसरे इनके जो बराबर की कंपनी है, फॉर एग्जांपल एम्फासिस है, ठीक है, या परसिस्टेंट है, या कोफोर्ज है, ठीक है, ये सब डेटा आपके सामने ही में है। जैसे अगर आप यहाँ पर एम्फासिस को देखेंगे तो यहाँ पर मैं इनका डेटा बाहर करता हूँ। आप यहाँ पर बहुत सिंपल देखिए, 10 साल का सेल्स ग्रोथ है 9%, 5 साल का सेल्स ग्रोथ है 15%। परसिस्टेंट का अगर आप देखेंगे 10 साल का सेल्स ग्रोथ है 19%, 5 साल का सेल्स ग्रोथ है 15%। 3 साल का तो है ही, हाँ मैं थोड़े लॉन्ग टर्म का डेटा देख रहा हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद कोफोर्ज का भी अगर आप डेटा देखेंगे, आप सेल्स ग्रोथ देखिए 10 साल का 15% है और 5 साल का 18% है। और हमने देखा भी है कि कंपनियों ने अपने इन्वेस्टर्स के लिए अच्छी वेल्थ भी क्रिएट करके दी है इन इन सब कंपनियों ने। ओरेकल के केस में थोड़ा अलग हो जाता है, पी रेशियो कम है, सस्ता है, सस्ता दिख रहा है, लेकिन आप सेल्स ग्रोथ भी देखिए, 10 साल में 5% का सेल्स ग्रोथ, 5 साल में 3% का सेल्स ग्रोथ, जो कि मुझे लगता है बहुत ही कम है। अभी इन्फोसिस के रिजल्ट आए थे और इन्फोसिस ने ऐसा जस्ट कह दिया कि हम 4 से 7% में ग्रो करेंगे तो मार्केट में हाहाकार जैसा हो गया है। तो यहां पर आप देखिए 5 साल में 3% ग्रोथ है, जो मुझे लगता है कि बहुत ही कम ग्रोथ है। यस, प्रॉफिट बढ़ा है, 5 साल में प्रॉफिट ग्रोथ 9% के आसपास में है, 10 साल में 7% के आसपास में। लेकिन आप दूसरी आईटी कंपनियों को भी देखेंगे, जैसे आप यहाँ पर परसिस्टेंट को देखिए, 10 साल का प्रॉफिट 17% है, 5 साल में 17% है। तो आप देख सकते हैं इन सब डेटा से कि कंपनी स्ट्रांग है, कंपनी के R O E, R O C जो है स्ट्रांग है और इसीलिए मैं बहुत बार ऐसा भी मैं कहता हूँ, जब भी मैं क्लासेस लेता हूँ कि जब भी आप कभी भी किसी कंपनी को एनालिसिस करें तो एक चेकलिस्ट जरूर रखिए। चेकलिस्ट में 20-25 चीज़ें होनी चाहिए। तो सिर्फ मैं P ratio, R O C, R O E और डेट टू इक्विटी के बेसिस में ले लूँ कोई भी स्टॉक को, तो शायद मेरा एक्सपीरियंसेस थोड़े से यहाँ पर, मतलब मेरी जो चेकलिस्ट है वो आधी ही रह जाएगी, ठीक है। लेकिन मुझे सेल्स भी देखना है, ग्रोथ भी देखना है। अगर सेल्स और प्रॉफिट ग्रोथ नहीं हो रहा है तो फिर थोड़ा सा हमको यहाँ न्यूट्रल रहना चाहिए। इनफैक्ट Oracle Financial मेरे portfolio में बहुत सालों से है, बहुत सालों से मेरा मतलब है कि जो कोविड के टाइम से 2020 से, उस समय से मेरे portfolio में है। लेकिन और ये चीज़ को मैं भी एक्चुअली मैं, मैं मानता हूँ कि कहीं ना कहीं वो जो सेल्स वाला जो पार्ट है उसको उस समय में देखने में मुझसे थोड़ा सा एक एरर हो गया था मेरे जो पर्सनल portfolio में है। लेकिन इन्वेस्टिंग इसी का नाम है, आप अपना इन्वेस्टिंग करते हैं, आप अपनी जो लर्निंग है लर्निंग से ही सीखते रहते हैं। तो अगर ओरेकल में ये लर्निंग नहीं हुई होती तो ये जो थॉट है ये मैं आपके साथ शायद शेयर भी नहीं कर रहा होता, क्योंकि तब मैंने ये R O C, R O E सब देखा हुआ था, डेट टू इक्विटी बहुत ब्रिलियंट था। तो इसीलिए यहाँ पर अगर कोई ट्रिगर है बिजनेस का जो क्वार्टर फोर में आएगा, वो यही है कि किस हिसाब से जो ओरेकल है अपना जो सेल्स जो ग्रोथ है वो बढ़ा पाती है, वही एक इंपॉर्टेंट ट्रिगर रहने वाला है आने वाले समय में दोस्तों। तो देखते हैं कि क्वार्टर फोर का 26 अप्रैल को कैसा रिजल्ट आने वाला है। Dividend नो डाउट बहुत ही अच्छा है, एटलीस्ट कुछ नहीं, चलिए मैं इन्वेस्टर हूं यहाँ पर, एटलीस्ट मुझे dividend तो अच्छा खासा मिल जा रहा है, वो एटलीस्ट है। बट यस, मुझे सेल्स ग्रोथ और एक अच्छे प्रॉफिट ग्रोथ का भी यहाँ इंतजार रहेगा। आप भी अपने जरूर व्यूज बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी आपके कीमती समय के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों।